वेल, दोस्तों अगर आप भी अपना icici bank के अंदर एक सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो भाई मैं आपको थोड़ी सी रियलिटी बताता हूं। अभी मैंने कल icici bank के ब्रांच गया था, वहां पे मैंने उनसे पूछा कि भाई मेरे को अकाउंट ओपन करने के लिए मिनिमम कितना बैलेंस मेंटेन रखना पड़ेगा, तो भाई उन्होंने कहा कि आपको पचास हजार मिनिमम पैसा मेंटेन करके रखना पड़ेगा अगर आप icici bank के अंदर अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो। और भाई मैं आपको रियलिटी बता रहा हूं, अगर आप ऑफलाइन जाते हो ना ब्रांच में, आपको जीरो बैलेंस की फैसिलिटी मिलेगी ही नहीं। तो भाई आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको प्रोसेस बता देता हूं कि आप घर बैठे बैठे कैसे icici bank का जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन कर सकते हो, क्योंकि भाई यहाँ पे icici bank ने ICICI mine account के बाद कोई सा भी ढंग का अकाउंट लॉन्च ही नहीं किया। यहाँ पे एक अकाउंट आता है हमारा पास, स्टूडेंट सेविंग अकाउंट, या फिर आप कह सकते हो उसको कैंपस पावर अकाउंट। लेकिन मैं देखो अकाउंट ओपन करने से पहले मैं यहाँ पे एक कंफ्यूजन सबकी क्लियर करता हूं। बहुत से लोग कहते हैं हम icici bank का three in one account open कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो भाई देखो मेरा एक सिंपल सा आपके सवाल है, आप जीरो बैलेंस ओपन करना चाहते हो ना, आपको वहां पे फैसिलिटी मिल जाएगी, लेकिन जीरो बैलेंस के साथ आपको वहां पे ट्रेडिंग अकाउंट और आपका डीमेट अकाउंट भी ओपन किया जाएगा। और भाई एक चीज ध्यान रखना, अगर आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करते हो ना तो यहां पे आपका प्राइस जीरो से लेके नौ सौ पचहत्तर रुपए तक वेरी कर सकता है। अकाउंट ओपनिंग फीस है ये, ध्यान रखना। और इसके बाद अगर आपका ये वाला अकाउंट ओपन हो जाता है तब भाई आप तो जीरो बैलेंस की तरह यूज करते रहोगे इसको अपने सेविंग अकाउंट को, लेकिन यहाँ पे जो आपका ट्रेडिंग अकाउंट और यहाँ पे जो आपका डीमेट अकाउंट है ना, उसके एनुअल चार्जेस भी हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो आपका फर्स्ट ईयर से तो फ्री है, लेकिन सेकंड ईयर से आपको सात सौ पचास रुपए प्लस जीएसटी के चार्जेस देने पड़ेंगे। तो भाई मैं तो साफ मना करता हूं थ्री इन वन अकाउंट से दूर रहना। बाकी इसका mine account, student saving account या फिर कैंपस पावर अकाउंट, ध्यान रखना तीनों एक ही अकाउंट है, आपको ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। तो फिर चलो एक बार हम प्रोसेस देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले icici bank की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है और भाई जैसे जैसे मैं बताते जाऊँ ना वैसे ही करते जाना, वरना आप बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। यहाँ पे आने के बाद आपको सिंपली ये थ्री लाइन पे क्लिक करना है, उसके बाद आपके पास अकाउंट वाला सेक्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो अकाउंट के अंदर भी बहुत सारे अकाउंट है, आपको सिंपली सेविंग अकाउंट पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करते ही आप देख सकते हो आपके पास थ्री इन वन अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है और इसके बारे में मैं आपको वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूं, तो भाई इसको आपको स्किप कर देना है। आपको सिंपली नीचे की तरफ आना है, नीचे की तरफ आओगे ना तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपके पास ओपन सेविंग अकाउंट का ऑप्शन आएगा, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। अब थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा, उसके बाद आपको अपने लोकेशन की परमिशन को अलाउ करना है। अब इस वाले पेज पे आपके पास बहुत सारे ऑप्शन आ रहे होंगे, तो सिंपली आपको स्टूडेंट वाले पे सिलेक्ट करके प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना वो वाला मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा जो कि आपके आधार कार्ड के साथ लिंक हो, और उसके बाद आपको अपनी एक ईमेल आईडी भी डालनी पड़ेगी। अब इसके नीचे ही हमारे पास पैन कार्ड नंबर डालने का भी ऑप्शन आ रहा है, तो भाई ये सारी चीजें डालने के बाद आपको प्रोसीड कर देना है। अब आपके आधार कार्ड के साथ लिंक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आपके जीमेल आईडी पे भी एक ओटीपी आएगा और वो ओटीपी भी आपको यहाँ पे एंटर करना है। अब यहाँ पे आपको अपना आधार वेरिफिकेशन भी करवाना पड़ेगा, उसके लिए सिंपली आपको अपना आधार नंबर डाल के उस पर ओटीपी आएगा मोबाइल नंबर पे और मोबाइल नंबर वेरीफाई करवा दोगे तो भाई हमारा आधार वेरिफिकेशन भी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो आपके पास पर्सनल डिटेल फिल करने का ऑप्शन आ रहा है, तो भाई यहाँ पे ना कुछ ये क्वेश्चन पूछेगा, आपको सिंपली उसके आंसर देने हैं। जैसे कि सबसे पहले पूछ रहा है कि क्या आप स्टूडेंट हो या फिर नहीं हो, तो भाई देखो हम ये ना स्टूडेंट सेविंग अकाउंट ओपन कर रहे हैं, तो मैं इस पे येस पे टिक कर देता हूं। अगर मैंने नो कर दिया तो वही मेरे पास बैलेंस मेंटेन वाला अकाउंट आ जाएगा, ध्यान रख लेना।
उसके बाद आप मैरिटल स्टेटस के अंदर बता देना सिंगल हो या फिर मैरिड हो। उसके बाद आपको प्लेस या फिर सिटी ऑफ बर्थ बताना है, ऑक्यूपेशन बता देना कि आप करते क्या हो, ऑक्यूपेशन टाइप बता देना जैसे कि मैंने लिख रखा है स्टूडेंट। उसके बाद सोर्स ऑफ इनकम बता देना, उसके बाद आपको इनकम रेंज बता देनी है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि लास्ट कंप्लीटेड एजुकेशन आपकी कौन सी है, तो भाई आपने जोन सी भी लास्ट एजुकेशन अपनी कंप्लीट करी थी आप वो डाल सकते हो, दसवीं बारहवीं ग्रेजुएशन, मतलब जो भी क्या हो आप वो डाल सकते हो। उसके बाद आपको नेम ऑफ इंस्टीट्यूट डालना है, जिस भी इंस्टीट्यूट से आपने ग्रेजुएशन करी है या फिर पढ़ाई करी है। उसके बाद आपका कौन सा कोर्स चल रहा है और उसके बाद आपको बताना पड़ेगा कि आपका कोर्स कब जाके कंप्लीट होगा और कौन से महीने में कंप्लीट होगा। तो भाई ये सारी डिटेल फिल करने के बाद आपको सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आपको अपनी फैमिली डिटेल या फिर नॉमिनी डिटेल भी देनी पड़ेगी। तो भाई सबसे पहले तो पूछ रहा है कि जो आपका डेबिट कार्ड आपके घर पे डिलीवर होगा उस पर भाई आप नाम क्या चाहते हो, तो भाई जो भी आप नाम चाहते हो वो नाम आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद आपको अपना फादर नेम और मदर मैंडेट नेम, ध्यान रखना आपका माता जी का शादी से पहले जो नाम था ना वो नाम आपको यहाँ पे एंटर करना है, ना कि प्रेजेंट नेम। उसके बाद ये पूछ रहा है कि क्या आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हो या फिर नहीं करना चाहते। तो भाई देखो हम ना येस पे टिक कर देते हैं, क्योंकि बाय चांस मान के चलते हैं अगर आपके अकाउंट के अंदर पैसे पड़े हुए हैं और आपके साथ कोई दुर्घटना घट जाती है तो भाई वो पैसे आपके नॉमिनी के अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। उसके लिए सिंपली आपको नॉमिनी का नाम, नॉमिनी के साथ आपका रिलेशनशिप और नॉमिनी का कंप्लीट एड्रेस एंटर कर देना है। उसके बाद आपको प्रोसीड करना है। अब इस वाले पेज पे आपके आधार कार्ड में जो भी एड्रेस होगा वो एड्रेस ही अपने आप फैच कर लेगा। उसके बाद आपको अपना स्टेट एंटर करना पड़ेगा और उसके बाद सिटी एंटर करनी पड़ेगी। उसके बाद जो भी इनकी टर्म एंड कंडीशन है, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके आपको सिंपली प्रोसीड कर देना है। तो वही यहाँ पे आप देख सकते हो ये कह रहे हैं कि जो भी आपकी इनिशियल फंडिंग थी ना उसमें से हमने बीस हजार रुपए वेव ऑफ कर दिए हैं। तो वही अभी तो हम आगे देख लेंगे कि हमको कितना इनिशियल फंडिंग करना पड़ रहा है। उसके बाद आपकी यहाँ पे कुछ पर्सनल डिटेल आ जाएगी जो मैंने ब्लर कर दिया। अब यहाँ पे आपके पास जो भी इनकी टर्म एंड कंडीशन आ रही है उनको सिंपली आपको एक्सेप्ट करके कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके फोन नंबर पे एक सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे वेरीफाई करवाना पड़ेगा। उसके बाद आप देख सकते हो हमारे पास दो अकाउंट के ऑप्शन आ रहे हैं। सबसे पहला हमारे पास आ रहा है जीरो बैलेंस अकाउंट का और दूसरा आ रहा है दस हजार मंथली एवरेज बैलेंस अकाउंट का। अब देखो भाई जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करने के लिए ना आपको सबसे पहले तो पिचानवे हजार रुपए की इनिशियल फंडिंग करनी पड़ेगी और जो हमारे वो बीस हजार रुपए वेव ऑफ हुए थे ना वो हमारी दस हजार मंथली बैलेंस वाले वेव ऑफ किए गए थे, क्योंकि ना नॉर्मली यहाँ पे जो दस हजार वाला बैलेंस है ना उसके लिए आपको बीस हजार रुपए इनिशियल फंडिंग करना पड़ता है। लेकिन आप देख सकते हो हमारे पास जीरो बैलेंस का ऑप्शन आ रहा है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, अगर आप इसके आगे कोई भी पैसा इनिशियल फंडिंग नहीं करना चाहते तो आपका ये दस हजार वाला अकाउंट ओपन हो जाएगा। अगर आप इसमें पिचानवे हजार रुपए इनिशियल फंडिंग कर देते हो तब जाके आपका ये जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो भाई देखो ये तो टोटली आपके ऊपर है कि आप कौन सा अकाउंट ओपन करना चाहते हो। हमने यहाँ पे पिचानवे हजार रुपए का जुगाड़ कर लिया है और हम यही वाला अकाउंट ओपन करने वाले हैं, क्योंकि भाई एक ही बार आपको इनिशियल फंडिंग करना पड़ेगा और उसके बाद आपका लाइफ टाइम के लिए जीरो बैलेंस अकाउंट रहने वाला है ये। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमने पिचानवे हजार पे सिलेक्ट करके इसको प्रोसीड कर दिया है और हम अपना पेमेंट मोड यूपीआई रखना चाहते हैं। तो भाई आपके यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी सबसे पहले शो करेगा, उसके बाद अमाउंट आप देख सकते हो पिचानवे हजार, उसके बाद कन्वेंस फी हमारी जीरो है और जीएसटी भी जीरो है, यानी कि जितना ये पैसा है ना पिचानवे हजार रुपए ये टोटली हमारे बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। और भाई यहाँ पे मैं एक चीज और क्लियर कर देता हूँ, जो आपके पिचानवे हजार रुपए है ना अकाउंट ओपन होने के बाद ये आपके अकाउंट के अंदर क्रेडिट कर दिए जाते हैं। अगर बाय एनी चांस कुछ भी प्रॉब्लम आती है ना तो ये पैसा आपके अकाउंट के अंदर वापस से रिफंड कर दिया जाता है। ध्यान रखना आपके पैसे कहीं नहीं जाने वाले। और जैसे ही आपका अकाउंट ओपन हो जाता है उसके बाद आप ये पैसा इंस्टेंट चाहो तो विड्रॉ कर सकते हो अपने किसी भी दूसरे बैंक अकाउंट के अंदर। तो अब देख सकते हो हमारा मोबाइल नंबर यहाँ पे ऑलरेडी फिल है, ईमेल आईडी आपको फिल करने का ऑप्शन आ रहा है, आप चाहो तो फिल भी कर सकते हो, वरना आप इसको ऐसे ही रहने देना। उसके बाद आपको पे नेम यहाँ पे भरना पड़ेगा, ये भी ऑप्शनल है। और यहाँ पे आपको वीपीआई आईडी यानी कि आपको अपनी यूपीआई आईडी यहाँ पे कंप्लीट डाल के उसको वेरीफाई भी करवा लेना है। तो भाई हमने तो अपनी पेटीएम की यहाँ पे यूपीआई आईडी डाल दिया, उसको हम प्रोसीड कर देते हैं। अब यहाँ पे आपके पास पेमेंट कंफर्मेशन का पेज आ जाएगा। उसके बाद आपके पेटीएम अकाउंट या फिर जो भी आपने यूपीआई आईडी दे रखी होगी उसी पे पचानवे हजार पे करने के लिए आपके पास पेज आ जाएगा। सिंपली आपको अपनी यूपीआई आईडी एंटर करके और अपनी जो पेमेंट है वो प्रोसीड कर देनी है। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी जो ट्रांजैक्शन है वो सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुकी है। हमारा अमाउंट, डेट वगैरह, ट्रांजैक्शन आईडी सब चीज यहाँ पे दिखाई जा रही है। तो दोस्तों आप देख सकते हो पेमेंट प्रोसीड करने के बाद आपके पास वीडियो केवाईसी का भी ऑप्शन आ जाएगा। तो भाई आपको सिंपली स्टार्ट वीडियो केवाईसी पे क्लिक कर देना है। अब icici bank की तरफ से एक एजेंट आपके साथ कनेक्ट हो जाएगा और वो आपसे कुछ क्वेश्चन पूछेगा और भाई वही क्वेश्चन पूछेगा जो कि आपने एंटर कर रखे होंगे। और उसके बाद आपको अपना फिजिकल पैन कार्ड यहाँ पे वेरीफाई करवाना पड़ेगा। उसके बाद एक पेपर पे आपको अपना सिग्नेचर करके भी वेरीफाई करवाना पड़ेगा। और भाई जो भी आपके मन में क्वेश्चन हो ना, आप इस एजेंट से पूछ सकते हो, आपको सारे यहाँ पे आंसर मिल जाएंगे। और जैसे ही आपकी वीडियो केवाईसी सक्सेसफुल कंप्लीट होती है तो उसके बाद icici bank की तरफ से आपको एक कांग्रेचुलेशन का मैसेज आ जाएगा जिसमें कि आपकी यूजर आईडी रहने वाली है और उस यूजर आईडी का यूज करके आप इनकी आईसीआईसीआई की आई मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन कर सकते हो। अब यार यहाँ पे मेरे को एक चीज समझ नहीं आ रही कि इन्होंने जो टर्म एंड कंडीशन रखा है कि आपको इनिशियल फंडिंग पिचानवे हजार रुपए करने पड़ेंगे। अब जिस बंदे के पास पिचानवे हजार रुपए होंगे इनिशियल फंडिंग करने के लिए, वो जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन क्यों करेगा? अगर दोस्तों कंफर्म है कि आप icici bank के अंदर ही अपना ये वाला जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो मैं आपको थोड़ी सी मार्केट की रियलिटी बता देता हूँ। देखो मैंने कंपैरिजन बना रखा है icici bank के ये वाले जीरो बैलेंस अकाउंट का और मार्केट के अंदर एक और बहुत ज्यादा अकाउंट फेमस है, वो है कोटक का 811 अकाउंट। इस अकाउंट के अंदर भी आपको बहुत सारे बेनिफिट देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो icici bank के अंदर आपको इनिशियल फंडिंग पिचानवे हजार रुपए की करनी है, वहीं भी आपको कोटक अकाउंट के अंदर जीरो इनिशियल फंडिंग करनी है। और अगर बात करें अकाउंट मेंटेनेंस बैलेंस की तो आपको icici bank के अंदर भी जीरो और कोटक बैंक अकाउंट के अंदर भी जीरो बैलेंस आप रख सकते हो। अगर बात करें इंटरेस्ट रेट की तो आपको icici bank तीन परसेंट का इंटरेस्ट रेट ऑफर करता है, वहीं पे आपको कोटक बैंक चार परसेंट का इंटरेस्ट रेट ऑफर करता है सेविंग अकाउंट पे। अभी हमारी पासबुक की बात हो रही थी तो आपको icici bank के अंदर कोई पासबुक नहीं दिया जाता, जबकि आप कोटक की 811 एप्लीकेशन के थ्रू पासबुक के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर बात करें डेबिट कार्ड की तो देखो icici bank के अंदर भी आपको दो तरह के डेबिट कार्ड मिलते हैं, कोटक बैंक के अंदर भी आपको दो तरह के डेबिट कार्ड मिलते हैं। वर्चुअल डेबिट कार्ड दोनों के अंदर फ्री है, फिजिकल के लिए आपको दोनों के अंदर ही पैसे देने पड़ेंगे। अगर बात करें चेकबुक की तो icici bank के अंदर भी आपको चेकबुक देखने को मिलता है और कोटक बैंक अकाउंट के अंदर भी आपको चेकबुक की फैसिलिटी देखने को मिलती है। अगर बात करें मोबाइल बैंकिंग की तो icici bank के अंदर भी मोबाइल बैंकिंग है और कोटक के अंदर भी मोबाइल बैंकिंग है। तो भाई देखो अगर हम बात करें फाइनल कंक्लूजन की कि icici bank के अंदर अपना अकाउंट ओपन करना चाहिए, तो भाई देखो मेरा आंसर रहेगा नो, आप इसमें अकाउंट ओपन मत करना, क्यों भाई बहुत ज्यादा इनिशियल फंडिंग है ये। वहीं पे अगर आप Kotak 811 account open करते हो, इससे आपको बेटर फीचर देखने को मिलेंगे और बढ़िया बेनिफिट भी है। यहां तक कि मैं खुद कोटक का 811 अकाउंट यूज कर रहा हूं पिछले तीन साल से और अभी तक मैंने इस वाले अकाउंट को एक भी पैसा चार्ज नहीं दिया, जबकि मैं इसकी फुल सर्विस यूज कर रहा हूं। मैंने आपको इस वाली वीडियो में बता रखा है कि कैसे आप कोटक अकाउंट यूज कर सकते हो बिना कोई चार्ज दिए। बाकी दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी लिंक प्रोवाइड कर दिया है, अगर आप चाहो तो वहां से भी डायरेक्टली जाके अपना जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन कर सकते हो।